sharukh khan की jawan movie Bollywood और इंडियन फिल्म में जो रिकॉर्ड बनाई है और जो मुकाम हासिल की है, वैसा मुकाम पाना कईयों का सपना रहता है। कई साल बाद बॉलीवुड में बहुत ही ज़बरदस्त फिल्म आई और इसके लिए एटली यानी कि इस मूवी के डायरेक्टर की तारीफ करनी चाहिए, क्योंकि उन्होंने इस मूवी का बहुत ही अच्छे वे में डायरेक्ट किया है। इन्होंने मात्र पाँच फिल्में की और पांचों बॉक्स ऑफिस पर धमाल मचा दी, ब्लॉकबस्टर रही हैं। और अब इन्होंने अपने एक इंटरव्यू में jawan 2 movie के बारे में बहुत ही बड़ा खुलासा कर दिया है, जो कि आपको एक्साइटमेंट लेवल का हाई करने वाली है। तो इसी के बारे में इस वीडियो में आपको बताऊंगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लें। मैं ऐसे ही इंटरटेनमेंट वाली बहुत सारी वीडियो लेकर आते रहता हूं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। sharukh khan की jawan movie का रिलीज हुए दस दिन हो गए हैं और इस मूवी ने एक से बढ़कर एक रिकॉर्ड बनाई है, चाहे वो फास्टेस्ट रिकॉर्ड हो या फिर फर्स्ट डे पर सबसे ज़्यादा कलेक्शन करने की या फिर सिंगल डे पर सबसे ज़्यादा कलेक्शन करने की, सारे में इस मूवी ने बहुत बड़े बड़े रिकॉर्ड अपने नाम कर लिए हैं। वहीं इस मूवी ने के जी एफ टू, बाहुबली टू, दंगल, आर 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 जैसी कई बड़ी बड़ी फिल्मों, यहाँ तक कि पठान की भी रिकॉर्ड को ध्वस्त कर दिया है। sharukh khan ने सक्सेस मीट के इंटरव्यू में एक बात कही कि मेरी फिल्म जब रिलीज होती है तो उसने ऐसे ही ईद मन जाता है, और जिसका जीता जागता एग्जाम्पल था jawan movie का अभी रिलीज होना। हमने देखा कि इसके रिलीज के टाइम में कितने लोगों द्वारा इस मूवी को सेलिब्रेट किया जा रहा था और इंडिया के इंडिया के नॉर्थ के साथ साथ इस मूवी को साउथ में भी वैसे ही सेलिब्रेट किया जा रहा था। आप मूवी को देखेंगे तो एंड में एक क्लिप लगाई गई है जिसमें संजय दत्त आज़ाद यानी कि sharukh khan को एक और नया स्विस बैंक का प्रोजेक्ट देते हुए सौंपते हैं, यानी कि उनको एक और नया काम मिल गया रहता है। ऐसे में कई लोग का मानना था कि यह ऐसे ही क्लिप में डाला गया है। कई लोग यह कह रहे थे कि इसका सेकेंड पार्ट भी आएगा। इस सीन पर बहुत ज़्यादा र्यूमर्स फैल रही थी, जिस पर एटली कुमार ने, जो कि इस मूवी के डायरेक्टर हैं, अपना बात रखी है और इस फिल्म के सेकंड पार्ट यानी कि jawan 2 के बारे में बहुत बड़ी बात कह दी है। इन्होंने बताया कि मैंने अभी तक चार फिल्में की थी और चारों बॉक्स ऑफिस पर सक्सेसफुल रही और jawan पांचवी थी, और इन चारों फिल्मों को करते वक्त मैंने ऐसा कभी नहीं सोचा था कि इनकी सीक्वल पार्ट भी लाऊंगा, परंतु अब मैं गलत हूँ। बता दें कि एटली जब sharukh khan की jawan movie बना रहे थे तो मन में उनके यह प्रश्न रह रहा था कि सबसे ज़्यादा इस मूवी के कैरेक्टर आज़ाद को पसंद किया जाएगा या फिर विक्रम राठौड़ को। पर सबको पता है कि विक्रम राठौड़ के कैरेक्टर को लोगों ने बहुत ज़्यादा प्यार दिया है। इस पर एटली ने बताया कि मैं jawan movie का सीक्वल पार्ट लेकर आऊँगा, भले अभी नहीं लेकर आऊँ लेकिन लेकर ज़रूर आऊँगा। आगे उन्होंने बताया कि मैं एक डैडी बॉय हूँ और इस मूवी के लिए एक पिता का स्ट्रॉन्ग कैरेक्टर लिखना चाहता हूँ, यानी कि jawan 2 movie में विक्रम राठौड़ का वेटेज बहुत ज़्यादा होने वाला है और इससे भी भयानक रोल में दिखने वाले हैं, जो कि अपने बेटे यानी कि आज़ाद और अपनी फैमिली को बचाते हुए, प्रोटेक्ट करते हुए नजर आएंगे। और जैसे ही एटली के यह इंटरव्यू सामने आई, वैसे ही sharukh khan के फैंस के बीच में एक खुशियाँ का माहौल फैल गया है और सभी लोग jawan 2 का बेसब्री से इंतजार करने लगे हैं। jawan movie में thalapathyvijay का कैमियो को लेकर बहुत ज़्यादा रूमर्स थी, तो अब इस पर भी एटली कुमार ने अपनी बात रख दी। इस पर मैंने एक डेडिकेटेड वीडियो बनाया है, अगर आप नहीं देखे हैं तो चैनल पर जाकर जरूर देखिएगा। jawan movie को आने में टोटल चार साल लग गया है, जो कि मेन वजह थी पेंडेमिक, जिसके कारण इस मूवी के रिलीज होने में इतना डिले हो गया। परंतु jawan 2 मूवी के आने में इतना टाइम नहीं लगेगी। इस मूवी को हम सबों के सामने बहुत जल्द ही पेश किया जाएगा। बता दें कि यह मूवी 2025 तक थिएटर में रिलीज कर दी जाएगी। बाकी अभी तक आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लें। मिलते हैं अगले किसी बेहतरीन वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।